इसे पात रहे, आमाल पात वेवा मते हमेशां याद्गिरी राखी जनु। हा याद्गिरी राखा नुकान गणू कठन से, कारण ये शेतान इर्सान ने हमेशां फ्रेब आपे छे, शेतान रात दिवस तमारी पासे तयार बेठो छे, फकत हकीकती मौमन तेना फ्रेब थी बच्चे छे, जेन एक मानश चारे मुसाफरी करतो होए छे, आने तेनी पासे माल होए छे, ते आरे ते माल लुटा इद न जाय, माते ते मुसाफर में उंग पन आउती न थी, कारण के ते समझे छे के जो हूंगी जई, जो हूं उंगी जाय, तो चोर आवी ने मारो माल रुती लेशे, इतलूज नहीं, शौन कराज मने मारी पन आट ते, आवी रित हखिकती मौमन रात अने दिवस एवर खैराखे छे के मारा आमाल पाक रहे तो जारू, आने मने शेतान बाजी न आपे तो जारू, आवी जिते हकीकती मुमन शेतान की डरतो रहे चे शेतान ने पोतानों बिश्मन संगे चे अभी ये फर्मान में इतने हकीकत और देराई से मौला ने फर्माया जाने बहुत इन्लां से बताया है कि आप अपनी रोहानित को काबू करें और आपको रोहानित हयाती में मिले या मरने के बाद में हयाती में आपको मजब का फाइदा दिखना चाहिए और हमारा मजब जो है वो ऐसा है दुनिया के जितने भी दूसरे दीन है वो मरने के बाद जो इनसान मेकी करता है अबादत करता है जो कुछ भी अच्छे काम करता है तो इसका फाइदा मरने के बाद इसको मिलेगा ये समझाते हैं लेकिन मौला हमको ये फर्माते हैं कि आपके जिन्दगी में आपको ये साइदा दिखने में आएगा ऐसा हमारा मजब जो क्यों कि मौला ने फर्माया है जितने बितरे दीन है वो जिश्मानी है रुहानित नहीं है तो उनको दिखने में नहीं आएगा तुमारा दिन जो है वो रुहानी है जिसमानी और रुहानी दिन में कितना फर्रक है तुम इसका चाहिए अब ये बात ऐसी है कि आप ये नहीं बोल सकते हैं कि हम को फला ने मिश्मरी में नहीं समझाया फला ने बगज़त में नहीं समझाया फला ने बुजरत में नहीं समझाया या मेरे बाप नहीं समझाया मेरी माँ नहीं समझाया ऐसा है मौला फर्माते हैं मैं आपकी मा भी हूँ बाफ भी हूँ और आपके दुनियवी माबाफ से दस उना ज़्यादा मर्बिक हैं और मैं आपको सब कुछ दूँगा, सब किस मैं समझाऊंगा मा के रूप में भी मौला समझाते हैं और बाफ के रूप में भी समझाते हैं तो यहां मौला ने फर्माया हम सब को के तुम सब ख्याल करो ऐसा नहीं के मिशनरी लोग चाल करें ऐसा नहीं के मुखी कामरे चाल करें ऐसा नहीं के मादाब चाल करें आप सब ख्याल करो तुम्हारा दिन रोहानी है और दूसरे के दिन जिस्मानी है रोहानी और जिस्मानी दिन में कितना फरक है उसका तुम चाल करो फिर मुला फर्माते हैं कि जो लोग फर्मान नहीं पड़ते हैं या जो मेरे फर्मान पर जियान नहीं देते हैं या वो नहीं समझें तो उसके दिए मौला ने मुख़ी कामूरी उपड़ जवाब दा लिए बाद में कि रोहानी और जिस्मानी दिन ने कितना फर्ट है वो मुख़ी कामूरे बैच्चपन में मेरे रोहानी बैच्चों को नहीं समझाएंगे तो उनका ध्यान जिस्मानी दिन के तरफ चला जाएगा रोहानी और जिस्मानी दिन में कितना फरक, कितलो फरक से तो ये मुखी कामरा बच्चाओं नान परमा ने समझावे तो ते उन्हों ध्यान जिस्मानी दिन उपर चाले जासे जारे रोहानी अन्य जिसनानी दिन मा किट लो फरक्षे तो नहीं रोहानी में नस्चिन ना बोज समझावा जोई हैं जारे तो वो समझावा मां नसी आता क्या वे तेवों में दिल डरे इतिकाने पर तूपरे तो कि मेरे रोहानी बच्चे की जो दिल हर जगह पर ढोड़ते रहते हैं उसको इलम नहीं है तो कोई किदर जाता है कोई किदर जाता है कोई किदर जाता है कोई बोलता इदर अच्छा है कोई बोलता उदर अच्छा है कभी बोलता वो मजब अच्छा है कभी बोलता वो मजब फिर हमारे जो इलम नहीं है जो उनको तो उनको दूसरे मज़भवाले या इसना इशरी लोग दूसरी किरियां बताते हैं पिर भई ये कुंडे करो जाफर सादर के इमाम जाफर सादर के कुंडे करो खारियां करो ये करो वो करो ये हमारी किरियां नहीं मुला ने फर्माया कि तुम्हारा दिन रोहानी है यहां जिसमानी कोई चीज नहीं तुम्हारा दिन इतना रोहानी है कि अगर तुम हकीकत को संजोगे तो तुम्हारे अंदर ही नमात खाना है तुम्हारे अंदर ही मौला तुछ आते हैं तुम्हारे अंदर ही मौला तुमको दिदार देते हैं और तुम्हारे अंदर ही हकीकत पुलती है फिर शम्मश मौलाप ने इजिनान न फर्माया कि तुम्हारा मज़द कैसा है इसका दिकर करते है कि एजी सत्पंध गोरी विलाविया अलगा न रही है जो आपको नुरानी मज़द मिला है जहां नूर की बारिश है जहां रोशनी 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 है मौला ने फर्माया यह हमको अच्छा लायाने के लिए नहीं फर्माया कि तुम्हारा दिन मगस से बरा हुआ है और इसमें नूर है नूर है, मघद से बगा हुआ है और इसमें नूर है जो तुम इस पर बाबर चले जाओए तुम अपने गाउं पुँच जाओगा, अपने गाउं पुँच गया हुगे यह कच्छ पे टाचावार के बंबे के कराची के इंडिया यह गाम है तुम्हारा असल नूरानी मकान पर आप जा सकेंगे। इतना आपका प्यूर और नूरानी मजब है। उसके पी शम्मश मादाफ ने इसका तजरुबा किया और मैनना किया। तो उनोंने फरमाया कि मैं नूर को रात दिन में नूर में खेलता हूँ, रात दिन नूर पिता हूँ। जिदर भी देखता हूँ जो नूर नूर दिखता हूँ। और जैल्वी में तो इतना फरमाया कि मैं रात और दिन नूर पिता हूँ। तमें अमीरस पी जो दिन में रात कि नूर नुरानियारे लोड। माई गर्स अम्वरत नूर के फुद्रत फिखे जो रिए कि आप प्रेट कहते हैं नहीं हमें बंदगी करता हूं जो इन पी शम्मुष मौद फर्मा चेहें कि बंदगी की बारिश होती है अंदर नूर की बारिश आती है और इस बारिश में मैं इतना नाता हूँ और इतना खुश हूँ कि सारी दुनिया मुझे अगर एक तरफ रड़ और सारी दुनिया की नहार सारी दुनिया की खुशी, सारी दुनिया की दूलत फिर भी मैं इसको नहीं चोब सकता है इसके सामने वो एक ठाक भी नहीं है. एजी सच्पंथ वोरी वीरा अलगाना रही हैं, कि मैं अलग नहीं रख सकता हूं. ये हम सुबे में गटपार के ये जादा सर गिनान बोला जाता है, लेकिन इसमें रोहानक कितनी है, अगर हम हमारा ज्यान लगे, और फर्मान से और गिन कि गिनान साम हम चले तो आम इसके उठे उठान नहीं सकते हैं, जब टक ये गिनान बोला जाराए और जब आप दिल नहीं सकते हैं, इसमें-इसमें hakkय और नूर की बारिश है. सब्संथ वोरी वीरा अलगाने नहीं है, पबेकिन legislation never नहीं, पटियोर निम्ठे को एकिन तो आपको ये नुरानी बारिश मिलेगी, सत्पंथ वोरी वीरा अलगान रही है, नूर प्योने मुखे जुठू न कही है, तो दूसरे पार में फर्माते हैं, जेने उपाया, जेने मिक्ताया, जेने निक्ताया, ये वोई मजब, वोई हमारा नूरानी देना, है कि जिसमें दुनिया को, सारी मखलूब को, और जन्नत, दोज़त, अर्श, पुष, लुवानी दुनिया, मलाइकी दुनिया, जो दुनिया आप बोलो, ये मौला ये शाह करीम हाजरी महामा इसको पहला करने वाला, और इसको नुगाने वाला, ये है, और कोई नहीं है, जिस के गर में आके आप ये आवेशफा, ये नूर की लिजुब्ष पीते हो, और नूर की पारिष में आप बेठे में, जही नहीं उपाया, सो ही रेज, सहिब में जड़ी रस संबाज हो, ये क्यों यहासरी बोलते हैंगी जड़ी भी आपने याद मिन केया, हाले का, आमाते है, जिस तरह से आना चाहिए, जिस तरह से हम अपने हाथ को पाक रखें, इस तरह से अगर हमने पाक नहीं रखा है, तो हमारा एक गड़ी भी अभी उसमें जयान नहीं दिया। के तुई सद्धि मावा सर्माया कि काई लाओ मन और सुं, काई दुलाओ चिंत, काई लाओ मन और सुं, काई दुलाओ चिंत, एक पल चिंत पियासु, जहां चित्वन ताम है। एक पल, एक पल किसी बोलती है। हां फड़ती है, खुलती है और बंद हो जाती ही एक पल, एक पल भी आपका ध्यान लग जावे। अगर आपके आमाल अखी है, आपके पास दिलम है। दिलम से तो रभ पेचाना। मन तो कहां वसे तो रोष्णी हो जावे। अगर इत्मा गिनान हो जावे हमारे अंदा, तो रोष्णी, रोष्णी हो जावे। मन तो अगना में होसे, मन तो काया कारह करे कमाई, सोता है तो भी जिस्मानी करती के लिए सोचता है, दुनिया के लिए सोचता है, अपने लिए सोचता है, बात के लिए सोचता है, अंदर से भी, सोय हुए हैं, जभी भी दुनिया के खवाव आते हैं, दुनिया की बाते आत यह पता नहीं क्या इंसान, कौाबों में भी देखता रेता है, यह उसका अंदर से चलता रेता है, उसका सोचना है, अंदर का जो है, वो दुनिया की तरफ है, लेकिन गिनान होए, तो गिनाने बांदियो मन वहे, गिनान से मन बांदो, यह ऐसा ताकत वाला है कि कोई चीज से पकड़ा नहीं जाता, कुँए मन तो मा बलवन्त के में, अन्य जोदो जोदा और जहां। मन नी जीते जिस्तो मन नी हारे हाथ। कि मन जो है ये जोदा है, ऐसा ताकत वाला है, उसको कोन बान सकता है। एक चीज बान सकता है। कि पिनाने बान दियो मन रहे। इस तरह पानी है कि ये बर्तन चाहिए। वरना पानी ठहरेगा नहीं, ऐसा चला जाएगा, रुकेगा नहीं, मन भी ऐसा है। काया छे कुम्पो, मन छे कस्तूरी। पीव कुतब दिन ने फर्माया, काया छे कुम्पो, जिसम है वो एक बोतल की तरह है। मन है ये कस्तूरी है, कस्तूरी को अगर डखना नहीं लगाओ तो पूझ जाए, निकल जाए। काया छे कुम्पो, मन छे कस्तूरी तेने सत्पंफनों डातन दीचे। ये वहानी इलम है, इसका डखना लगाओ, कैसे निकले जाए। मन छे कस्तूरी काया छे कुम्पो, तेने सत्पंफनों डातन दीचे। कबरी कबरी ऐसा जाय जो वैसी तो नाम साहिब जीचे। आपके दिल में अंदर से भी बंग रखा तो भी वस्वसा डालता है वस्वसा शक डालता है। लेकिन मुला के नाम से उसको काबू में रखा तो नाम साहिब जीचे। इस गिनान में भी बहुत रुआमित बड़ी हुए इसको मैं अब बाद में बोलुगा इस गिनान का फोड़ा में के जी जे ने उपाया, जे ने ने पाया, कोही साहिब ने गड़ी न संबाया। ये गड़ी भी आपने जयान नहीं लगाताlim जहना हुए। जहां पर जयान लगा, वहां आँको पता चला, चो मैं थे मनृप्त करना में सवाल किया है,究ết रूप क्या है। रूप क्या है, हमारे अंदर के रूप है वो क्या चीज़ है, मुझा ने फर्माया है, नूर का दिया है, नूर का, खुदा ना नूर नो गी वो तो हमारे अंदर से, खुदा के नूर का दिवा, ऐसा है कि तरी कोई बड़े बुद्रक है, यह कोई बड़ा बड़ा पुचा और वाशक्त है या बड़ा दल्जेका है तीर है या प्याकम्मभ है? मेरे नूर का दिया मुल्णा कुदा के नूर का दिया तुमारे अंदर है तुम सब में देए वी वो तुम्म सर्रे माच देए वी वो तुमारा हाथ माचेड़ा कोई मजब में ये चीज़ को इन बताएगी, किसी को पता भी नहीं, और हजम भी नहीं कर सकेगा ये इलम, जो पता चल जा रहे, तो जिवाना बन जा रहे, फुला के लूर का चलाब तुमारे अंदर है, इस बदन में, मेरे जेड में, ये जेड में कितने पैसे हैं, ये मेरे जो पता है, तो जो पता है, ये पता है, ये पता है, ये मिद्धी के अंदर क्या है, मेरे जेड, मेरे जेड में कितने पैसे हैं, इसमें क्या है, इसमें लू आपने कभी देखा नहीं, अगर इंसान देखता है, तो इतनी इसकी खुश्चुती है, इतना इसका है, जैने रूप है, तो सूरद तो कुछ भी नहीं है, गैर इसमाईली भी कुछ, इसकी जलत देखी है न, तो उनों नभी सुखियों नभी कहा, एक सुखी शायर के का, सुजिचंड तारा कतिउन, सुरद, चांग और तारे, सुजिचंड तारा कतिउन, तेंखांग तेज हो, इसे भी तेज है, मक्खन माखी, मिस्री, तेंखांग हो मोहब मिठो, मिठास के अंदर आप मिस्री की मिसाल लेंगे जो मिठी शाकर आपी है माप खान मिस्री और माखी और शेह इससे भी इतना मिठा है कि जिसकी कोई दुनिया की जबान ने है कि इसका वो उसकी समझा सके अगर देंगे दलील तो दुनिया की देंगे जिसकर मौला ने शाक करीम आजरी माप शुल्वा आप पुल्या अब लाहां लेखुर। ये 1986 के खर्मा में मौला ने फर्माया कि जब आपको ये चीज मिलेगी जिस तरह आप किसी कोई छूते हैं तो आपको पता चलेगा लेकिन फिर भी मौला ने फर्माया ये भी दुनियारी मिसार इसका सोगा ना में इससे भी ज्यादा आपको फायदा होगा, पुर मुला ने फर में फरमाया रिए हठी कि धनीड है फिकाट तो हठीक कि आप बात कर सकते हैं. एक बगद बापा की बात सुनाओं कि जो बगद बापा मूझने होते ते कभी बता देखे, कि मैं दोदोगंदा मैं बात करता हूं, दोदोगंदा तिंकिंग का चाचा हुआं। मैं एक हैवान से यह पूछ सकता हूं, यह गाय खड़ी मैं पूछ सकता हूं जो तुछ इसमें क्यों आए। गाय को यह वाचा आवे आपको बतावे कि मैंने यह काम नहीं कि ऐसलिए मुझे ही जनन मिदा। अगर तुम्हारे पास इतने भी आलिमा मुझे कठाता हूं, और शरत में भी एक है कि स्रफ रुआन इलम को जहां कबूल करो, और जमात को भी यह दम करो, तो मैं यह चीज़ भी आपको इसलिखा सकता हूं। यह हकीकत, तो हकीकत है। शरीयत मागा है, थरीकत मागा है। हकीकत कितने को अची लगती है। सो में एक निकलता है, पांसे में एक निकलता है, हजार में एक निकलता है। और रोहानित की बात तो लाखों से भी ज्यादा है। लाख माँ एक सती। रूप की बात छोड़ दो, सती की बात है, लाख। करोड में एक जती, जती है न वो उरता है, आप देखें या आपके सामने जवाय में, एक से उरता है कि जाना चाता है प्लेन की तरह जाता है, ऐसे खड़ा ऐसे, बहुत से इंजरी फिल्मों में बताता है, कि वो अनुमान का बता है कि राम और लक्ष्मान मौला दोनु वो आता है मौला के बास, आपना रूप चैन कर लेता है नुमे, एक डाड़ी वाला बन जाया है तो मौला मौला तो दो उसको इसे लगए मौला के सामने में, तो असल रूप में आगए, तो बूलता है मौला, आप इतना देपिल चलेंगे, आप मेरे खंड़े पे ते पनुमान के मौला राम के रूप में है, जिसका लक्षन दूसरे खंदे रहा, कैसे ये रूप का जीजनी जती था नुए आदर दिखाथा के कैसे ये मौला की सिजमत करता है, कैसे ले जाता है, उसको तो एक शोग था, मैं स्रेवा करूं मौला, स्रेवा था। और मुझे बता देते कि सिजमत का वो कितना आशिक था, लेकिन रूप का मौमन है न, वो कुछ इसकी बात ही हो, उसकी ताकत और मौला की ताकत केट हो जाता है, तो उसलिए मौला ने फर्माया कि मौन कौंचु जे काई छे तो रूप छे, माटे तेनी तपास करो के तो इस मेरू हैं, हम सद मेरू हैं, और अभी हम अगर इलम से देखें, मैं इलम से बोल सकी हैं, कि हम एक दूसरे के अंदर से मौला उनको देख रहें, आपके अंदर से, मेरे अंदर से आपको देख रहें, यह नूर पच्या आगा, लेकिन हमको अखिकत का पता नहीं जा, अभी एक खर्मान में आपने सुना होगा मौला इंसान बुरू काम करे छे कहरें खुदा ते में केत्वनिया आपे इस वोकद बुरा काम करता है उसकत खुदा उसको शार्ट बता कि ये नहीं करो खुदा नहोए तो कौन केत्वनिया आपे अगर आपके अंगर कुदा नहीं होए तो आपको अंदर से आपका शहूर जो मला मत करता है वो कौन आपको शचयत करें लेगिद शेटान भी बेठा उगा हुआ है वह जोटे होगा में मौला बेठे इसने में शेटान बेठे काम करता है इसकी बात किया लेड़ु है। भस्वसा भी डालता है... जंजिट में भी यही डालता भी डुखी। भी यही करता है। भी इस फर्मान में जो यह फर्मान पाकाईदायों है. इसमें मॉला में प्रिसा आट ने हकीकरत बत आया है। इसपा अपने पुलावा... पिर तीसरे बात में फर्माते हैं, यह एक रोहानी श्टोरी है, यह आप हकीकत में सम्झयों के पी शमश मावता, रू जो है हमसे मुखातबों के फर्माते हैं, मारू मारू करता चनम गमावयो, मारू मारू करता चनम गमावयो, हिरला शरी को आओ मानखोर बाओ। कि तुम ऐसे समझ दे को मैं करता हूँ, मैं करता हूँ, मैंने कठा किया, मैं करता हूँ, ये करता हूँ, वो करता हूँ, मैं जाता हूँ, मैं आता हूँ, जमाता में मैं जाता हूँ, रसोल मैं देता हूँ, इबादत मैं करता हूँ, बच्चों को मैं संभादता हूँ, ऐसा क करते करते तुम्हें जमन निकाल दिया, तो तेरे को पता नहीं तेरे अंदर कौन है, कौन करता है, कौन करता है, कौन कमा के देता है, लग और का कमाते हैं पेलेफन को पे, एक रूर नहीं होगे तो आप कमाएंगे, लेकिन उसको बूल जाते हैं, हम कमाते हैं, हम चलाते हैं, हमने बाते हैं। दुनिया सारी इस चीज में परी हुए। कि शेतान गणी जातना वर्षात रसा हुए। कितना दुशिमाने जुठी बोलू कर गेर है। ये वारिष चालू है तिन्यां बर्व में। बड़ी-बड़ी हुकुमत भी ये समझती है। ये खुमत ये करती है ये ये करती है। पहले कि मुत्त रृ हरता चाता तो वही है। इस तो सारा खेल है मौला का। मुझा सम्ट एक नहीं भूला, एक नहीं भूलो, वदे बूलो बूलो ते सग्रुषण सार। दुनिया सार Creator घृ हुए। अगर जानते हैं तो जिन्होंने रोहानित में मेनत की इस शमश की सदर दीन, रसुल सल लिए अज़र इसा, वो खुदा के पेद और रास को देखते थे, और इस तरह से उनके सीने में ये पेद था, कि कोई पेचान भी नहीं सकता था, कि कोई समझ भी नहीं सकता था, मुलाना रूमी नासरतुस रुसलमा थारस, इतनी उसमें पावर था और उसमें अंदर, कि सब कुछ कर सकते हैं, तो ये तीर जो है, हमारी जबान में हमको दलीले दे के फर्माते हैं, कि जी मारू मारू करता जनम जमाय, जनम तुमारा चला गया, इससे तो पता नहीं, इतने जनम चले गए, एक ही भूल है कि इलम नहीं है, तो आंक बंग पढ़ी हुए, और अंधे की तरह गुंता है, मुर्षिद कामिल को नहीं जाने, सो जुगमा फिरे जिसा अनला, मुर्षिद कामिल कौन है, ये रुवानी इलम है, ये मुर्षिद जयमा, रू का रू है, पहले मुर्षिद कामिल है, पहले जो हमको रश्टा दिखाते हैं ये हमको ले जाती है, नुरानी तरिया, मारू मारू करता जनम दमावयो, हिरला सरीको आओ मान को डुबावयो, आओरे मारा मुतिना वेपारी, अब खुश करते हैं हमको, कि मुतियों के वेपारी, सक्या मुति के वेपारी, दुनिया के माल के वेपारी, दुनिया के करोड लाखो के बिजनस करने वाले वेपारी, वो समचे ने कि बिजनस तो हम से कोई सिखे, बिजनस तो हम करते हैं, हम को बिलाते हैं, आओ, आओ, मारा मुतिना वेपारी, मुति मौती दूंटे दूंटे जिंदगी निकल गई और जो असल चीज है मौला को जो है डूलना था जिसके लिए तुम आये थे जो तुमारी जिंदगी का मकसद था वो तो तुम छोड़ तुम मौती वरंता वारी वाली वस्तु विशारी बूली छे दुनिया अब ठपका देते हैं पूरी दुनिया को बूली छे दुनिया में मरम न काई तो हकीकत नहीं जानते हैं क्यों एक नहीं जानता है दस नहीं जानते हैं सो नहीं जानते हैं लाफ नहीं जानते हैं करोर अरबो आत्मी नहीं जानते हैं नहीं जानते हैं नही तो जब ये चीज का तजर्बा होगा, आप जी कहेंगे, नहीं जाने, इतने दिन हम भूले हुए थी, जिस परमॉलन अरू में न कहा, कि अधिय कर्दुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदु इलम नहीं है यह अभी इसान महीं. चालो, कि अगर तीन, चार, पांच पार्ट से अगर आप तो समझ आ गई है, आपने सुन लिया है, अगर सुन के भूल जाएंगे तो तो अलगी, अगर आपके रगी-रग में ये चीज जाती है, तो सुनो, एजी, बढ़े, पी, शमश कहे, चेटी में चालो, शारो जाओ, फर फरी आओ, मानखो, नहीं मालो, तो गड़ी-गड़ी आपको ये इंसानी जनम में मिलेगा, नो इंसानी जनम मिलेगा, न ये सक्पन, धरम मिलेगा, न आपको इसमें आजम मिलेगा, न रोहानी इलम मिलेगा, न रोहानी प्रिता मिलेगा, पता कहां जाते हैं, इस जनम में जाते हैं। जात रखो इस शीर को के फरी फरी आवो मान को नहीं मालो एजी आरे काया तारी पूलन को वार होती। ये तुमारी जो काया है ने बदन एक फुल वारी हो जिस तरह बागिशे का है ने फुल की वारी होती। पागिशा होता। इस तरह तुमारा ये जिंदगी जो है बिस्मानी जिंदगी एक फूल की तरह है। ऐसा नहीं हो कि ये फूल मौला के गले में पैनाने से पहले मूर्जा जा रहे हैं। यहीनि इसकी जिन्दगी है तब तब मुला के गले में पेना दो, जब यह मुरजा जाएंगे, इसके बेटा हे जाएंगे। यह में जिन्दगी है एक फिल वारी यह पुल की जितने तुमारी जिन्दगी है इसमें तुम अपना फूर रुपी जो हार है यह मौला को पेना दो यह मौला के अंदर इबादत में, बंदगी में, पाकाई में, इलम में ना हो जाओ आरे काया तारीक पुलन को वारो, नती उगणवानों एकियारो और कोई नहीं रश्ता तफपन्द मज़ग के सिवाथ कहीं रश्ता नहीं है आजादी का चूटने का कहीं ही रश्ता नहीं है एक ही रस्ता है और बहुत मैनस से बहुत आपकी ःबादत बनगी से बहुत नेकियों से बहुत ऐसी सची कमाई से आपको एक जनम सत्फंधे मिला है जो मोला की वहम्ट का है, कि खुराओन का अला ने issue अगे से बहुत बढ़ी मेरवानी की है कि तुमको सत्पंदिन जनन दिया, फिर फर्माते हैं, दान पुन दीजिये वीरा सुपात्र जोई, यह ची समझ में जेसे हैं, दान पुन दीजिये वीरा सुपात्र जोई, तो पूजाना फल लेवो रेसोई, कि दान पुन, आप कुंसा दान पुन करेंगे, एक सेवाद करता है, यह भी दान है, एक आदमी जो है सिजमत करता, यह भी एक अपमे लिए मेनत करता है, हर तरह से यह दान, दान, दान करते हैं लेकिन युक्रांि बैची कि दीजियेु विर्भा सुन्य इन युक्राइं के सुपात्रयोिं कि जो पात्र है न, वो देख कुन आप कुनसा है तो खुडावन ओल्वित्थ सुन्य कन डेते है यह पवीटर नूर है और सुपात्र है आप इस दर में जितनी भी ठिजमत करते हैं, जितना भी दान गुन करते हैं, जितना भी था, सुफ़ा, मेहमान, इसके अंदर जितनी भी बख्शिश हैं, ये सुन चीज़ जाएं, सक्षी चीज़ है, नुरानी चीज़ है, लेकिन एक जाहर है दुसरा बातुने का बातुन में पिरों ने फर्माया के दा, हर दम, हर दम दान करेंगे, या दाने दाने दान करेंगे, तो एक पाठ है युपुरा, दान सखावर्द हर दम कीजिये, आप देखे, एक दम जाता है और आप सखावर्द करें, एक दम जाए आप सखावर्द करें, एक दम जाए आप इतनी दिर ढागेंगे, हर दम में आप सखावर्द करें, और जिस सखावर्द केसी है, इसकी मुकाबले में कोई सखावर्द करें, हर सांस में आप अपनी सांस मौला को देते हैं, याने जिकर करते हैं, इलन से आप जागेंगे, सांस को महरी कलती ही रहती है, लेकिन हमने इसको ट्रेंड नहीं दिया, हमने ट्रेंड नहीं किया, अब ये सांस जो है, ये खात में जाती है, एक सांस में एक नुरानी सुच्छा दित पोला मोती बनगा, मौला की जिख़से, जिसकी किमत एक नुरानी सर होता है, नुरानी सर, मौला को हम पेशकरते हैं, और मौला मेमनी न कबूल करते हैं, चुपी सगर बिल माभाप में एक गंठे में जो 900 उ दम मौला को भान देटे, या किद देटे हैं, जो सोला गंटे इबादत करें, फिर उसके बागी के आठ गंटे जो हैं, वो दुनिया में नहीं जाते थे. अब बेसे भी तीन गंटा इबादत करें, तो अच्छे गंटा आपके अंदर इसका पावर रेता है. आपको पता नहीं, ये चलता रेता है, और रिकर के तरफ जाता है हमारी सांस. नगर ये जब हमारी इल्म से और अमल से मेनत होगी, हम देख सकेंगें. तो जो आदमी छे गंटा इबादत करता है, इसके चोजिस गंटे जो है, मौला के दान सकावत में जाते हो, ये दान जिसके जिसा दान, कोई दान नहीं है. राज पाट दे दो सर दे दो ऐसे हजार, और सर दे दो उसके मुखाजिया में कुछ भी रोहां इती बाग अलग तो जो जती है वो इतनी मैनेज करते है उसकी सांस कलती है इसके अनदर फिर वो जो मांते हो मिलता है लेकिना की कती रोहान मुमन जो है वो जाहरी कोई छीज नहीं मांता, बोलता मेरी रोहान्यत बड़े, उकुदाया जे दुख दे हुए तो दे, और मारत्री सारा ही कर, और शारू सोँ, अले नर्सु सो, सारू एक पोतान और रूँ असल मकाने पहुंके देख़े। इस पादल यह है के मेरे से अच्छाही कर बले जो कुछ दुनिया में है बले पुरा हो जावे। लेकिन मेरे इसे अच्छाई करापने, अच्छाई जो है वो जिकर इदादने, तो पीस फर्माते हैं यहां पर, दान उन विजे वीरा, सुपा प्रजोई, अंत कारे आवे कारा जीवराने साथ, ये तुमारे साहत आएगे, ये मुड़ी, तुमारे साहत आएगे, तुमारे सा जावे तारा जीवराने साथे, इसके अंदर भी ये ही समझती है, कि अपने हाथों से, ये अपने जिंदगी में, खुद आप संदगी करो, और खुद मेनद करो, तो ये आपको साथ चलेंगे, ऐसो गिनान पी शम्मश बोलिया, विखीर सर जानिन, साहिवे पद्र पर्दा हो जाएगा, ये गिनान जो पीश शम्मश मावा फरमाते हैं, कि अगर ये सा सच्चा मुमिन है, तो अंदर से इसका पर्दा फुल जाएगा, जो भीश में पर्दा है, खोलो पर्दा पर शम्मश बोलो पर्दा सनुख देखो, असी असी मुक दिकलाओ, मुरा साहिव, अब तेरी मुबद, मेरे मुबद, अभी मुला तेरे से लगी, और ऐसी लगी है, कि हटी नहीं है, दुनिया के परफ हो जाता नहीं है, अभी हम जितना भी ध्यान लगाते हैं, दुनिया पर हटे लिगी, बाद में आप इस पर आएंगे, तो दुनिया के परफ नहीं आएंगे, हट नहीं सके, तक्हीमारी आतमना वदाष से अलग मजा ज़ता, अलग नहीं हो सकता है। एक पल के लिए नहीं हो सकता, एक शेकंड के लिए, जिस अजित अजित मछली पानी से जुदा हो जाए, तो तरफ तरफ मर जाए। पर्दा कुलिया ने साहिब नजरे सुनिया कि अगर पर्दा कुलिया तो उसके इस गारी आंखों से वो ये नुरानी स्वरूप को दे सकता है फिर सर्माते हैं कि लख Χ 14 मां सेरा टरिया लख चुरासी का जो सेरा है तो उसके लिए मही हुए ह कि इसके लिए मौला ने फरमाया जे पहला पर आपका इनमान पाild दूसरा पार्ट जो है वो आमार का उसके लिए मौला ने ये फर्मान किया अगर ये फर्मान का हम समझ लेंगे तो गुना कट जाएंगे बुड़ी जमा हो जाएगा अभी क्या होता है एक तरफ से इस तरह एक बिजनिस करता है आदमी लाखों का एक तरफ से 10-20 लाख कमा ले जाता है तो उसको ऐसा है कि मेरा सब जमा होता जाता है लेकिन पीछे से खाली होते जाता है तो पता नहीं है वो समझत है मेरे करे को ली दान में संझे मेरे वो समान करे उसका जूए कि कहा नहाँ अभी मान एक तरफ से इंदोरानी चीजे लेता है दूसर तरफ से इलम नही तो हर सब मिन्दा फितना दुश्मन ही शेतान की बाजी से वो बचता नहीं है तो यहाँ हजार लाग कमाता है, वहाँ दो लाग चला है, यहाँ पल पता नहीं करता है यहाँ तो लाग कमाता है और एक उल्टया भी इसमें से नुकसान करने के लिए ऐसा मुमिन राजी में बोले मेरे बैलन्स जो है वो बढ़ती जा रहे तो उसको समालने के लिए यह हथ्यार है कि आमाल पाक के सुवने देखे लिए देपाक के लिए हमेशें ज्याद भी तो हैंन कि पहले पाक पहले आपको मेहनत होगी याली याली,-्याली,-याली,-याली,-याली, पहले जाहर में आप करीगए और यह चीजी आपके अंदर जायगी तो याली,-याली,-याली,-याली starts चालू रहेगा और इसको छोड़ना नहीं कि जिस तरह रसूल आंखी ये गाली दिल ठाम ना आवे जिक्रुपाली, जपने कम नहीं कर जो कोई, कमते नहीं हो जाया सा नहीं कि चार बजा, पांच बजा आये जन्दा मुखी बोले, आप बोला, आप छोड़ना, नहीं कि छोड नहीं कि जाब शाब जीते हैं, तो भी चालू रखो, गर पर आओ, तो भी चालू रखो, इसका थ्यार रखो, कि ये मेरी जिक्र जो है अंदर, सांस चलती है, इसके साथ ये चीज अंदर आ जा रही है, मैनस तरमें से ये चीज हो सकती है, फिर आप जम जाएंगे नहीं, त जो कुछ गड़ी चीज चलती रही है, जिसको अजम्त ऑज हो का है, इसका रहा है, तो मेरी शक्त produção क्या है, तो जो कि ये ये चीज बीखता है, नेकिन इंसान दुनिया के तरफ जादा जाता है, दुनिया को लेख कर देखतो, दुनिया से सारी त्राल सुज उसकी चली जात तो यह रूर जो है वो पंजो होगा तो बहुत ताकत है आमाल पाक ते सुआने ते के वी ते पाक रहे आमाल पाक रखने के लिए रखा माटे हमेशा यादगिरी राकी तो एक ये बात अगर याद हो जा रहे समझ में आ जा रहे तो ये मलाइकों से भी बड़ी ताकत है समय है आँ यादगिरी राक्वान काम जर्म कथन इसको मौला कथन बोलते हैं मौला कथन बोलते हैं कथन तो है लेकिन मौला फर्माते है आदल आपकी हो जाएगी तो कथन नहीं लगेगा आदत आपकी हो गई तो कथन नहीं लगेगा हाँ, याद्गिरी राप्वान हुकाम गणुं कठन से, कारण के शेतान इंसान में हमेशा अफ्रेव आपर चेता, तयार बेटा है उमारे अंदर, महला का नाम आया, हो गया, बारा कोर्स याने चोबिस माल दूर सुरेना पड़े, आपके याद्गिरी शुरू ही, याली, या काल ले ले लें, एक चोर है, जिसके आत्म शुरा है, और एक मालिक है, जिसके पास पिस्तोल है, गन है, देखता है चोर, जिसके पास गन है, आउंगा तो महरे तो, वहां से शुप करेगा तो महत्तमता, अगर वो शुप जाता है, शुप के देखता है कि ये कितनी देर पक दो गंटा पकड़ता है, तीन गंटा पकड़ता है, रखेगा, जब आप हथार को रख देगेंगे, पिस्तोल को, तो आएगा, शुरेवाला, आपता माल तो ले जाएगा, लेकिन आपको भी मार देगा, ये एसा चोर नहीं है कि चलो दद बिसुत कर ले गया, एसा चोर नहीं है कि एक गाय बेल ले गया, ऐसा चोर नहीं है कि चलो तुमारा पैसा ले ये छोड़ कि, पैसा तो पैसा, माल तो माल लेगा, लेकिन आपको भी मार देगा, ये एसा खतरनाक चोर है, इस बाट तो समझना चाहिए, मुदा नहीं फर्माया, तारं कि शेतान इंसान ने हमेश आपके शेतान रात ने दिए और तर्मारी पासे तयार बेठो ची, फकत हकीकती मुमन देना फर्म की बचाहिए, जो हकीकती मुमन है न, इसको पता है, हकीकत किसको बोलते हैं, हकीकत, यानि जिस तर आप मुझे देख रहे हैं, मैं आपको देख रहा हूं, ये हकीकत है, आप में देखा, ये बारत आप बोल रहे हैं, आपको देखा, बोला हाँ, मैं देखा हूं, आप कहेंगा, मेरे सामने, मेरी आँखों के सामने, मैंने देखा है, ये हकीकत है, आप बोलें, आपको पूशिए, आप बोलें, हाँ, हकीकत है, इसको मुमन है, जो देख रहे हैं और उसको वह बाजी नहीं ले सकता है हकिकति मुम्मन ने